Hello, welcome back to my channel preetidiaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मॉर्निंग के साढ़े सात बज रहे हैं। मैं पॉट के मिट्टी को तोड़ रही हूँ क्योंकि इसमें लगाने हैं मुझे करी पत्ता का पौधा जो मैं कल शाम में ख़रीद कर लाई। पहले भी इसमें करी का पत्ता लगा हुआ था जो कि अब नहीं है, सूख चुका है। अप्रैल में जब मैं घर चली गई थी अपने ससुराल, टप्पू का मुंडन था, शादी था और लॉकडाउन के वजह से जब मैं वहाँ से दो ढाई महीने के बाद आई थी तो बहुत सारे मेरे पौधे सूख चुके हैं। अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगी। तो फिर से मैंने इसमें करी पत्ता ही लगाया है। इसमें अब हम डाल देंगे पानी और इसे रख देंगे धूप में। कई सारे पौधे सूख चुके हैं, मेरे बेली के पौधे भी सूख चुके हैं, जिसमें सारे में मैं पौधे को लाकर लगा दूंगी फिर से। यहाँ मेरे इस बाल्टी जो छोटा सा है इसमें मेरे बेली के पौधे थे जो सूख चुके हैं। इसमें तुलसी जी का पौधा उग उग आया है जो मैं सुबह में चाय बनाने के टाइम यूज करती हूँ। ये दूसरा बेली भी सूख गया है, लेकिन नीचे से इसमें थोड़े से पत्ते हो रहे हैं, तो मैंने छोड़ दिया कि हो सकता है कि फिर हो जाए। लेकिन बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो मेरे सूख चुके हैं, जो कुछ छत पर हैं। यहाँ मैं झाड़ू लगा लूँगी क्योंकि पूरे बालकनी में मिट्टी मिट्टी हो चुका है, तो इसे साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। इसे अभी मैं झाड़ू लगाकर साफ़ कर लूँगी। फिर किचन में जाऊंगी। टप्पू सोकर उठ चुका है, आज उसके लिए मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ और सैटरडे स्पेशल पास्ता। तो इसके लिए मैंने गर्म पानी चढ़ा लिया है नमक डालकर। जब वो हो गया तो मैंने उसमें डाल दिया पास्ता। पास्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो टप्पू को भी पसंद है। ज़्यादातर वो मॉर्निंग में हमेशा से फ्रूट्स ही खा लेता है, केला और दूध ही खा लेता है। यहाँ मेरे पास्ता हो चुका है। बिल्कुल इस तरीके से पास्ता को उबालना है। सब्जी को मैंने काट लिया है। अब मैं डालूंगी पैन में हल्का सा तेल, प्याज और सारी सब्जियों को डालकर हम इसमें फ्राई कर लेंगे। दो से चार मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। गैस बिल्कुल तेज़ रखना है क्योंकि इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का फ्राई करना है। जब ये फ्राई हो जाएगा तो इसे हम निकाल लेंगे। टप्पू अभी मॉर्निंग में पढ़ाई कर रहा है, तब तक मैं उसके लिए बनाकर उसे सरप्राइज़ दूंगी। उसको अभी नहीं पता है कि मैं उसके लिए पास्ता बना रही हूँ। तो यहाँ मेरी सब्जी बन चुकी है, फ्राई हो चुकी है। अब मैं वाइट सॉस बनाऊंगी, तो इसके लिए मैंने बटर डाल दिया, दो चम्मच मैदा डाल दिया। अब इसे धीमी आंच पर एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे।
जब इसे भूनेंगे, जब ये अच्छे से भून जाएगी, हल्का ब्राउन हो जाए तो फिर इसमें दूध डाल देंगे। दूध डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स ना ही हो। बिल्कुल अच्छे से इसे चलाते रहना है, जल्दी जल्दी, भले ही हाथ दर्द हो लेकिन चलाते रहना है। अब हम इसमें डाल रहे हैं चीज़, क्योंकि वाइट सॉस चीज़ पास्ता हम बना रहे हैं तो इसीलिए इसमें चीज़ डाल रहे हैं। बच्चों को पसंद आती है ऐसी चीज़ें और बड़ों को भी पसंद आती है। तो यहाँ मेरा सॉस बन चुका है, रेडी हो चुका है। अब इसमें सारी सब्जियाँ जो फ्राई की थी वो डाल देंगे। वो डालकर फिर पास्ता डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे। आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ, तो हल्का चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ बस, क्योंकि बच्चे तीखा पसंद नहीं करते हैं तो इसीलिए मैं तीखा नहीं बना रही हूँ। आप चाहे तो डाल सकते हैं। एक से दो मिनट के बाद इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। देखिए कितना टेस्टी अच्छा दिखने में लग रहा है पास्ता। तो अब हम टप्पू का रिएक्शन देखेंगे कि टप्पू इसको देखकर खुश होता है या नहीं। ऐसे वो पास्ता ये सब देखकर ज़्यादा खुश नहीं होता है, लेकिन मैं कई दिनों के बाद बना रही हूँ तो पता नहीं उसका क्या रिएक्शन हो। तो ये है टप्पू का रिएक्शन पास्ता को देखने के बाद। अब मैं सब्ज़ी बनाने के लिए गैस को फिर से जला रही हूँ, तो इसके लिए मैंने तेल डाल दिया है। प्याज और गाजर, शिमला मिर्च, टमाटर ये सब डालकर हल्का फ्राई करेंगे। दूध को फाड़ कर मैंने छेना बना लिया है, तो बस छेने की सब्ज़ी इसी तरह से बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये छेना अब हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, हल्का हल्दी पाउडर और नमक डालकर बस इसे दो से चार मिनट फ्राई करेंगे और बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी तैयार हो जाएगी, जो कि पूरी पराठा रोटी ज़्यादा ये पराठा रोटी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। तो आज नाश्ते में मैं बस यही बना रही हूँ, इसके साथ रोटी बना लेंगे। एक और सब्ज़ी बनानी है मुझे जो मैं जीत के लिए बना रही हूँ लंच के लिए। तो यहाँ मेरा ये सब्ज़ी भी बस बनकर तैयार ही होने वाला है। उसके बाद रोटी बना लूँगी। रोटी बनाने के बाद मैं जल्दी से रेडी मुझे भी होना है, क्योंकि आज मुझे घर के कुछ सामान के लिए मुझे Big Bazar जाना है। वहाँ महाबचत नौ से बारह, नौ, सॉरी, नौ से पंद्रह अगस्त तक महाबचत चल रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं जाकर एक बार देख आऊँ, अगर जो कुछ ऐसा मिल रहा है, ऑफ़र आ रहा है तो क्यों नहीं फ़ायदा उठाया जाए। तो बस फटाफट रोटी बनाकर हम भी नहाकर और जीत के साथ ही हम टप्पू जाएँगे, जीत अपने ऑफिस चले जाएँगे, फिर मैं और टप्पू उधर से वापस आ जाएँगे। त्योहारों का सीज़न आ चुका है, जन्माष्टमी आने वाली है, रक्षाबंधन आने वाला है, तो इन सब के लिए बहुत सारी चीज़ें घर में बनानी पड़ती है। त्योहारों का खाना ही अलग होता है, बहुत टेस्टी और जायकेदार। तो इसके लिए घर में सामान रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो त्यौहार के आने से पहले मैं सारा कुछ लाकर घर में रख देती हूँ कि ताकि जब जो भी मन करे तो बना बना सकते हैं। आप लोगों ने राखी ली कि नहीं ली? मैंने अभी तक नहीं ली है ली है। वो मैं संडे को लेने के लिए जाऊँ।
देना पड़ता है ना।
कहीं निकलने से पहले जब बच्चे साथ में होते हैं तो बहुत ज़रूरी चीज़ पानी, उनके लिए खाने का कोई सामान जैसे बिस्किट, एक्स्ट्रा मास्क, ये सब तो पर्स में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप लोग मेरा ब्लॉग देखते रहिए, मुझे सब्सक्राइब कीजिए।